सब्सक्राइब करें मेरे चानल शिपरा जूशी को और बेल बटन पर क्लिक करें लेटेस्ट रेसिपी विडियो सबसे पहले देखने के लिए अगर आप भी मेरी तरह एक चाई लवर हैं और अपनी रोज की प्लेन चाई को बिना जादा महनत किये बिलकुल टॉप क्लास टपरी वाली मसाला चाई जैसा तेस्ट देना चाहते हैं तो इस विडियो को आखिर तक जरूर देखेगा क्यूंकि इस मसाले से आपकी चाई के टेस्ट में चार चान लग जाएंगे तो चलिए फिर शुरू करते हैं चाई का मसाला बनाने के लिए सबसे पहले हमने ली है 3 ग्राम लॉंग, 5 ग्राम दालचीनी, 5 ग्राम काली मिर्च, 5 ग्राम या फिर 18 से 20 पीस हरी इलाइची, 4 बड़ी इलाइची, 1 जाएफल, 5 ग्राम ड्राइ किया हुआ अद्रग का पाउडर, ये मैंने घर पर ही बनाया है, अगर आप इसका तरीका जानना चाहते हैं तो इस वीडियो के खतम होने के बाद उपर दिये गए आई बटन में जाकर मेरे किचन टिप्स का वीडियो देख सकते हैं, इसके बाद मैंने ली है 1 टेबल स्पून तुलसी की मंजीरी, 10 ग्राम अर्जुन की चाल, ये चाल ह 30 ग्राम सौंट और 2 टेबल स्पून तुलसी के पत्ते, मसाला बनाने के लिए हम तुलसी के पत्तों को दो दिन के लिए धूप में सुखाने को रख देंगे, अब हम लोफ लेम पर एक पैन रखेंगे और उसमें सारी चीजे डालेंगे, जैसे कि ये क्रश की हुई सौंट, बड़ी इलाइची, जैफल, दालचीनी, लॉंग, हरी इलाइची, अरजुन की चाल, काली मिर्च, ड्राइ किया हुआ अद्रक का पाउडर और तुलसी की मंजीरी, अब हम इन सभी चीजों को लोफ फ्लेम पर ड्राय रोस्ट कर लेंगे, इन्हें बस एक मिनिट के लिए ही रोस्ट करना है, वरना मसाले जल जाएंगे और उनका फ्लेवर नहीं आएगा, इसके बाद हम इस तरह का हमाम दस्ता या क्रॉशिंग स्टोन लेंगे और उसमें ये रोस्ट किये हुए मसाले डाल देंगे, और फिर अच्छे से कूट कर इनका दरदरा पाउडर बना लेंगे, ये प्रोसेस हम मिक्सर में भी कर सकते थे, पर उससे इसका टेक्श्चर बिलकुल फाइन पाउडर की तरह हो जाता है, वहीं दूसरी ओर इस तरह से कूटने से इसका टेक्श्चर दरदरा यानि की कोर्स रहता है, जिससे चाय में इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, और इससे लिए मैं आपको रेकमेंड करूंगी कि अगर आपके घर में इस तरह का कूटने का हमाम दसता है, तो आप उसी का इस्तिमाल करें, अब हम इसमें पहले से सुखा कर रखे हुए तुलसी के पत्ते भी डाल देंगे, और इसे इसी तरह से कूटते रहेंगे जब तक कि ये अच्छे से क्रश न हो जाए, थोड़ी तेर के बाद आप देखेंगे तो ये फाइनली कुछ इस तरह का हो जाएगा, और ये लीजे हमारा होम में चाय का मसाला बनकर तयार हो गया है, जिसमें बाजार की तरह कोई भी प्रिजरवेटिव नहीं है और ये बिल्कुल नाचरल प्रोसेस से बना प्यार मसाला है, तो अब आप जब भी चाय बनाएं, इसकी एक चाथाई चमच एक कप चाय में डालें, और बस आपकी मसाला चाय बनकर तयार हो जाएगी, अब आपको एक काम और करना है, जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिये और अपनी दोस्तों के साथ जादा से जादा शेयर कीजिये, ताकि वो भी बहतरीन मसाला चाय का आनन्द घर पर ही ले सकें, साथ ही साथ मेरे चानल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिये, थांक्यू फो वाचिंग,